पडियावरन सरच्छन का संदेश देने के लिए विहार के मुख्य मंत्री नितिस कुमार गुरुवार को एक इलेक्ट्रिक कार में राज्य विधान सभा पहुंचे जैसे ही उनकी गारी दुसरदनिये विधान मंडल के निर्वान वाले एतिहासिक भवन के बरामदे में पहुंची उन्हें परिवान विभाग के परधान सचीफ संजय अग्रवाल ने एक गुल्दस्ता भेट किया विधान सभा पडीसर में जाने वाली सीडियों पर चरते समय नितीश को यह कहते हुए सुना गया इस कार में यात्रा करना एक खुसी की बात है यह लगभग ध्वनी रहित है और इसका डिजाइन अंदर बैठते समय बहुत आराम दयक लगता है इस अवसर पर पत्रकाडों से बात करते हुए अगरवाल ने कहा कि टाटा मोटर्स द्वारा निर्मित इस कार को चार घंटे चार्ज करने पर डेर सो किलोमीटर की दूरी तै की जा सकती है बिजली की लागत में निर्मान के बारे में कहा जा सकता है कि 11 लाग की कीमत वाली इस कार का दाम 80 पैसे प्रती किलोमीटर है अगरवाल ने आगे बताया हम एक अनेमार्ग पर चार्जिंग पोइंट लगाने की प्रकिरिया में है प्रमुक सचीव ने कहा ऐसे सभी वाहनों में उनके पडियावरन के अनुकूल प्रकिर्टी को उजागर करने के लिए हरे रंग में नंबर प्लेट होंगी मुख्य मंत्री के पास जाते ही कार के अंदर अपनी माइक्रोफोन फेकने वाले पत्रकारों के सवालों का जवाब देते हुए ड्रैवर गनेश ने कहा गाड़ी चलाना बहुत ही आसान है बार बार गीर बदलने की ज़रुवत नहीं है इस महीने की सुरुवात में वित मंत्री निर्मला सीता रमन द्वारा पेस किये गए केंद्रिये बजट में इलेक्रिक कारों की खड़ीद के लिए लिए गया रिनो के ब्याज के भुकतान पर तेरल लाख रुपए के अतिरिक्त करलाब की घोसना की गई थी इससे नरेंद्र मुदी सरकार द्वारा परियावरण के अनुकूल कारों के उपयोग को बरहावा देने के लिए एक उपाय के रूप में देखा गया था अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए सेर कीजिए थैंक यू